आज हम जानेंगे निपा वायरस से बचने के पांच आसान तरीकों के बारे में। निपा वायरस मेनली चमगादड़ों के द्वारा फैलता है। यह संक्रमित चमगादड़ों के लार, मूत्र और मल में पाया जाता है। इसलिए कोई भी फल खाते समय यह ध्यान रखें कि वो कुतरे हुए ना हो। हो सकता है ये फल चमगादड़ों ने कुतरे हुए हों और उनके सलाइवा से ये वायरस आपके शरीर में प्रविष्ट कर जाए। चमगादड़ों को खजूर का रस भी काफ़ी पसंद है। इंफ्रारेड कैमरेज में ये पाया गया है कि चमगादड़ खजूर के रस का सेवन जनरली करते हैं, इसलिए खजूर का रस ना पिएं जब तक कि वायरस आउटब्रेक की न्यूज़ थम न जाए। बांग्लादेश में 2001 में निपा वायरस के आउटब्रेक का कारण यही था। दोस्तों, पिग्स यानी कि सुअर चमगादड़ों के बाद निपा वायरस के सबसे बड़े वाहक हैं, इसीलिए संक्रमित एरिया में पॉर्क यानी कि सुअर के मांस का सेवन कभी ना करें। दोस्तों, निपा वायरस संक्रमित व्यक्तियों के संपर्क में आने से भी तेजी से फैलता है, इसीलिए संक्रमित एरिया में हमेशा मास्क लगाकर बाहर निकलें। शौचालयों में इस्तेमाल होने वाले बर्तन और मग साफ रखें। संक्रमित व्यक्तियों के नज़दीक न जाएं और अपना पर्सनल हाइजीन बनाए रखें। फल हमेशा धोकर खाएं, चाहे वो किसी भी तरह का फल हो, आप धोकर खाएं। और आमों के मौसम में अपने बच्चों पे ध्यान दें कि वो कहीं बगीचे से गिरे हुए फल तो नहीं खा रहे हैं। अगर आप कुएं या टंकी का पानी पी रहे हैं तो ध्यान रहे कि वो ढका हुआ होना चाहिए ताकि निपा वायरस का संक्रमण उसमें ना हो सके। दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट्स हम आपके लिए लाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।